नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the agriculture Guruji में। मैं रवि बघेल आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूं Mock Test 8, जो कि आपके आने वाले एग्जाम National seed corporation के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। इसमें हमने कुछ जनरल एग्रीकल्चर के क्वेश्चन को डिस्कस किया हुआ है, जिसमें कि 50 क्वेश्चन हमने इसमें लिए हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, nitrogen deficiency in plants leads to. Nitrogen deficiency जो है हमारे प्लांट्स में क्या करती है, या फिर उसकी कमी से जो है प्लांट्स में क्या-क्या डिसऑर्डर होते हैं। ऑप्शन है हमारे पास chlorosis, excessive growth, profuse flowering या फिर डार्क ग्रीन कलर क्लोरोसिस। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा क्लोरोसिस। बहुत ही जनरल क्वेश्चन हम इसमें लेके आए हैं और सभी टाइप के इसमें क्वेश्चन है, प्लांट ब्रीडिंग के क्वेश्चन भी इसमें हैं, जनरल एग्रीकल्चर के क्वेश्चन भी हैं। तो आप सभी जो भी तैयारी कर रहे हैं इन क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए और फिर देखिए कि आपके कितने सही निकल रहे हैं और हमें कमेंट में बताइए कि सर 50 क्वेश्चन में से जो है हमारे इतने सही निकले हैं। पेन कॉपी लेकर बैठिए यदि हो सके तो, इसमें आपको बिल-, आपका जो कॉन्फिडेंस है बहुत ज़्यादा बिल्डअप हो जाएगा। आगे देखते हैं, the two major races of rice are. जो हमारी राइस की जो स्पीसीज़ हैं वो कौन-कौन सी हैं, यहाँ पर मेजर कौन-कौन सी ग्रोन की जाती हैं उनकी बात यहाँ पर की गई है। ऑप्शन है हमारे पास European and tropical, indica and japonica, Asiatic and American या फिर टेम्परेट एंड ट्रॉपिकल। तो हम जानते हैं सभी लोग जो कल्टीवेबल राइस की जो स्पीसीज़ हैं हमारी सब स्पीसीज, जो कि ओराइजा सटाइवा की सब स्पीसीज हैं, वो है हमारी इंडिका, अ, जावानिका और जैपोनिका। जो इंडिका है वो हमारे इंडिया में ग्रोन की जाती है, जो बहुत ही टॉल है, और जापानिका जो है जापान में ग्रोन की जाती है, और जावानिका जो है हमारी वो इंडोनेशिया में ग्रोन की जाती है, जो कि एक वाइल्ड स्पीसीज है। तो इसमें टू मेजर कौन-कौन सी रेसेस हो जाएंगी दोस्तों यहाँ पर, इसका आंसर हो जाएगा हमारा इंडिया एंड जैपोनिका। आगे देखते हैं, NPK requirement in legumes in generally. सामान्यतः जो हमारी दलहनी फसलें होती हैं उनमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की जो है कितनी मात्रा हमें देनी होती है, क्या रेशो उनका रहता है। ऑप्शन है हमारे पास तीन अनुपात एक अनुपात एक, तीन अनुपात एक अनुपात जीरो, एक अनुपात दो अनुपात दो या फिर चार अनुपात दो अनुपात एक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों हमारा यहाँ पर एक अनुपात दो अनुपात दो। यहाँ पर हम जब ऑप्शन को देख रहे हैं तो एक अनुपात दो अनुपात दो से हमारा यह कंक्लूजन निकलता है कि जो हमारी दलहनी फसलें होती हैं उनको नाइट्रोजन की कम आवश्यकता होती है, जो कि हमारी अनाज वाली फसलों को बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है। वहीं यदि हम सीरियल्स की बात करें तो उनका रेशो कितना हो जाता है, चार अनुपात दो अनुपात एक जो है ये हमारा सीरियल्स का एनपीके का रेशो होता है।
आगे देखते हैं, which of the following states has largest geographical area. यहाँ पर सिंपल सा क्वेश्चन है, जीके का हमने क्वेश्चन यहाँ पर डाल दिया है, कभी कभार आ जाता है। तो ऑप्शन है हमारे पास उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान और मध्य प्रदेश। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों हमारा राजस्थान। और राजस्थान के बाद यदि बात की जाए तो हमारा जो मध्य प्रदेश का दूसरा स्थान है क्षेत्रफल की दृष्टि से, और जनसंख्या की दृष्टि से बात करें तो उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर है। आगे देखते हैं, the highest production in terms of million tons per year in the India is that of. नीचे दिए गए फसलों में से, क्रॉप्स में से सबसे ज़्यादा उत्पादन किस फसल का होता है प्रति वर्ष, और वो भी टन्स में, मिलियन टन्स में। यहाँ पर वैसे तो हम उत्पादन को मिलियन टन्स में ही मीज़र करते हैं, तो यहाँ पर किस फसल का सबसे अधिक उत्पादन होता है? ऑप्शन है हमारे पास पल्सेस, दलहन का, ग्राउंडनट, शुगर कैन या फिर पोटैटो। तो ये हम सभी जानते हैं कि शुगर कैन का जो है हमारा सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। आगे देखते हैं, Respiration in plants is essentially a process related to the following. जो हमारा श्वसन की क्रिया है पौधों में वो किससे रिलेटेड है, किससे संबंधित है? ऑप्शन है हमारे पास इवेपोरेशन, ट्रांसपिरेशन, ऑक्सीडेशन या फिर नन ऑफ these. तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा यहाँ पर ऑक्सीडेशन। जो रेस्पिरेशन की प्रक्रिया है वो ऑक्सीकरण क्रिया है। आगे देखते हैं, NPK are regarded in plant nutrition as. जो हमारे नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास होते हैं वो हम प्लांट को, प्लांट के न्यूट्रिएंट के हिसाब से किस में उनको हम देखते हैं, किस श्रेणी में रखते हैं। ऑप्शन है हमारे पास trace element, macro element, micro element या फिर नॉन एसेंशियल। तो ये हम सभी जानते हैं एनपीके जो है हमारे ये होते हैं मैक्रो न्यूट्रिएंट। आगे देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन हमारे पास है animal and plant cells can be differentiated by. जो हमारी एनिमल जंतु कोशिका और पादप कोशिका की यदि बात की जाए तो हम किस उस ऑर्गन के द्वारा एक दोनों को डिफरेंस कर सकते हैं, एक दूसरे को डिफरेंस कर सकते हैं। ऑप्शन है हमारे पास कंडक्टिविटी, साइज, प्रेजेंस ऑफ प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ सेल वॉल, कोशिका भित्ति के द्वारा, और शेप। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ सेल वॉल। जो हमारी पादप कोशिका होती है उसमें कोशिका भित्ति उपस्थित होती है, और जंतु कोशिका की यदि बात की जाए तो इसमें कोशिका भित्ति नहीं होती है। आगे देखते हैं, in temperate countries generally sugar is obtained from which of the following crop. जो हमारी टेम्परेट कंट्रीज़ हैं जहाँ पर कि तापमान बहुत ज़्यादा कम होता है, उन कंट्रीज़ में जो है शुगर किस क्रॉप से ऑब्टेन की जाती है, किस क्रॉप से निकाली जाती है या किस क्रॉप से बनाई जाती है। ऑप्शन है हमारे पास मेपल, शुगर बीट, वीट और शुगर कैन। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा शुगर बीट। उन कंट्रीज़ में जो है शुगर बीट से शुगर बनाई जाती है। आगे देखते हैं, the idea of particulate nature of inheritance was given by. ये जो हमारा इनहेरिटेंस का नेचर ऑफ इनहेरिटेंस का आइडिया था वो किसने प्रपोज किया था, किसने दिया था?
तो ऑप्शन है हमारे पास Darwin, Mendel, Jones and Bateson. तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा मेंडल। आगे देखते हैं, cultivated rice Oryza sativa has the following number of chromosome. Option है हमारे पास two N equal to thirty two, two N equal to twenty, two N equal to twenty four और टू एन इक्वल टू एटीन। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारे पास two N equal to twenty four. जो हम ओराइजा सटाइवा जो कल्टीवेबल वेराइटीज़ हैं यहाँ पर, उनमें कितने क्रोमोसोम होते हैं? दो, टू एन बराबर चौबीस यहाँ पर क्रोमोसोम होते हैं। आगे देखते हैं, in the presence of sunlight C O two and H two O with the help of chlorophyll and converted into carbohydrates, this is known as. सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड और एच टू ओ जल मिलकर with the help of chlorophyll, chlorophyll की सहायता से ये किस में कन्वर्ट हो जाते हैं? कार्बोहाइड्रेट में कन्वर्ट हो जाते हैं। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? ऑप्शन है हमारे पास फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन, मेटाबॉलिज्म या फिर सोलर रेडिएशन। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा यहाँ पर फोटोसिंथेसिस। आगे देखते हैं, soil productivity takes into account the following. Option है हमारे पास soil structure, soil moisture, soil fertility and soil fertility and productivity. तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा सॉइल फर्टिलिटी एंड प्रोडक्टिविटी। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, if chromosome complement of two diploid species is combined in one the result species. यदि हम दो डिप्लॉयड स्पीसीज को कंबाइन कर देते हैं एक ही स्पीसीज में, तो जो हमें रिजल्ट प्राप्त होता है, रिजल्ट स्पीसीज, उसको हम क्या बोलेंगे? ऑप्शन है हमारे पास एम्फीडिप्लॉइड्स, हैप्लॉइड्स, मोनोजेनिक या फिर पॉलीजेनिक। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर एम्फीडिप्लॉइड्स। आगे देखते हैं, alternate form of gene at the same locus are referred as. जो हमारी जीन की अल्टरनेट फॉर्म होती है, एक हमारी कैपिटल होती है, एक हमारी स्मॉल होती है, एक हमारा डोमिनेंट होता है और एक हमारा रिसेसिव होता है। तो उसको हम अल्टरनेट फॉर्म ऑफ जीन को हम क्या कहते हैं? ऑप्शन है हमारे पास एलील, प्लास्टिड, डोमिनेंट या फिर क्रोमोसोम। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा एलील। अगला क्वेश्चन देखते हैं, sequence of growing crops on a given piece of land is known as. Option है हमारे पास crop insurance, crop rotation, crop production और क्रॉप मैनेजमेंट। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा क्रॉप रोटेशन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, sulphur fungicide can be freely used on all vegetable except the following. जो सल्फर फंजीसाइड है उसको हम किसी भी वेजिटेबल में यूज कर सकते हैं, लेकिन एक वेजिटेबल ऐसी है जिसमें कि हम सल्फर को यूज नहीं कर सकते, तो वो इनमें से कौन सी है? ऑप्शन है हमारे पास cucurbits, beans and peas, okra and root vegetable. तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा कुकुरबिट्स। अगला देखते हैं, Karnal bunt is a serious disease of, ये तो हम सभी जानते हैं किसकी डिसीज है, वीट की डिसीज है, जिसका कि कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या होता है, निवोसिया इंडिका। आगे देखते हैं, Zinc is required for synthesis of, किसके सिंथेसिस के लिए हमें जिंक की रिक्वायरमेंट होती है, जिंक की ज़रूरत पड़ती है। ऑप्शन है हमारे पास fats, proteins, tryptophan and sugar. तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा ट्रिप्टोफैन। आगे देखते हैं, cryopreservation is done in liquid nitrogen at a temperature of, option है हमारे पास zero degree centigrade, four degree centigrade, two hundred degree centigrade या फिर minus one ninety six degree centigrade. तो क्रायो प्रिजर्वेशन हम लिक्विड नाइट्रोजन की सहायता से minus one ninety degree centigrade पर करते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा minus one ninety degree centigrade. आगे देखते हैं, Contour system of orchard planting is generally followed in, जो हमारा कंटूर सिस्टम होता है ऑर्चर्ड प्लांटिंग में वो हम कहाँ पर फॉलो करते हैं, कहाँ पर उसको अपनाते हैं। ऑप्शन है हमारे प्लेन एरियाज में, हिली रीजन में, सेलाइन सॉइल में या फिर गैंगेटिक प्लेन्स में। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा हिल्स में, हिली एरियाज में, हिली रीजन। आगे देखते हैं, N A R S refers of which one of the following. जो हमारा एन ए आर एस है इसका पूरा नाम क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या है। ऑप्शन है हमारे पास national agricultural research streams, national agricultural research system, national agricultural review system या फिर नेशनल आयुर्वेदिक रिसर्च सिस्टम। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर, नेशनल एग्रीकल्चरल रिसर्च सिस्टम। आगे देखते हैं, crossing over during meiosis result in, जो हमारा मियोसिस में पैकेटीन अवस्था में जो हमारा क्रॉसिंग ओवर होता है उसके दौरान, क्रॉसिंग ओवर के दौरान हमें क्या रिजल्ट मिलता है। ऑप्शन है हमारा हेल्प म्यूटेशन, क्या वो म्यूटेशन में मदद करता है, ब्रेकिंग लिंकेज, क्या वो लिंकेज को ब्रेक करता है, प्रमोटिंग लिंकेज, क्या वो लिंकेज को प्रमोट करता है, या फिर नन ऑफ दीज। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ब्रेकिंग लिंकेज। जब हमारा क्रॉसिंग ओवर होता है तो जीन्स का जो है आदान प्रदान होता है, जिससे कि दो जीन्स एक साथ यदि जुड़े हैं, कभी-कभी क्या होता है कि वो दोनों, मान लीजिए एक जीन से यदि दो कैरेक्टर जुड़े हुए हैं तो वो दोनों एक साथ ही जाते हैं, लेकिन क्रॉसिंग ओवर के दौरान क्या होता है, लिंकेज जो है टूट जाता है। आगे देखते हैं, the simplest measure of variability in a data set of, सबसे सरल मेजरमेंट यूनिट हमारी क्या है डाटा वेरिएबिलिटी की। तो ऑप्शन है हमारे range, mean, mode and median. तो इन चारों ऑप्शन में सबसे सिंपलेस्ट मेथड जो है हमारी वो होती है रेंज। आगे देखते हैं, growth of plants towards light is called. Option है हमारे पास फोटोट्रोपिज्म, फोटोपेरियोडिज्म, फोटोक्रोमेटिज्म या फिर फोटो रेस्पिरेशन। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा फोटोट्रोपिज्म। आगे देखते हैं, geographical area of India is, ये तो हम सभी को पता है कि हमारे इंडिया का पूरा जो एरिया है वो कितना है, 328 मिलियन हेक्टेयर है। आगे देखते हैं, The net gain of ATP during glycolysis is, जब ग्लाइकोलिसिस की क्रिया होती है तब हमें नेट एटीपी कितने प्राप्त होते हैं, जो खर्च हो जाते हैं उनको छोड़कर बनते कितने हैं उनसे मतलब नहीं है हमें, हमें नेट एटीपी बचते कितने हैं, यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन है हमारे पास दो, चार, छः और आठ, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा दो। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, plants capable of growing in rock crevices are called. जो हमारे प्लांट्स होते हैं वो रॉक्स पर ग्रो कर जाते हैं, तो उन प्लांट्स की जो क्षमता होती है उसे हम क्या कहते हैं। ऑप्शन है हमारे पास लिथोफाइट्स, कैल्सिफाइट्स, सेल्फर्ड या फिर ईयर नेट हैकल। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा लिथोफाइट्स। आगे देखते हैं, law of tolerance was introduced, जो हमारा लॉ ऑफ टॉलरेंस है वो किसने इंट्रोड्यूस किया था। ऑप्शन है हमारे पास हिलेयर, मिलवर्ट, सेल्फर्ड या फिर ईयर नेट। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा सेल्फर्ड। आगे देखते हैं, टिटिकम एस्टिवम क्या है दोस्तों, हमारा डिप्लॉयड है, टेट्राप्लॉयड है या फिर हेक्साप्लॉयड है या ऑल ऑफ दीज. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा हेक्साप्लॉयड। ये हमने आपको जब वीट का डिटेल बताया हुआ था जिस क्लास में, उसमें पूरी हमने आपको अच्छे से इसकी सारी वैरायटीज़ बताई थी और जितनी भी स्पीसीज़ हैं हमने सबके बारे में चर्चा की थी। तो आप जिसने जिस जिसने पिछली क्लास नहीं देखी हो वो पहले गेहूं वाली वीट वाली क्लासेस देख लें। हमारे सारे Mock Test देखिए, हमने हर क्रॉप के बारे में वहाँ पे डिटेल डिस्कस किया हुआ है, आपके बहुत काम आने वाला है वो। आगे देखते हैं, Maize leaves develop red and purple colour due to the deficiency of, जो हमारी मेज की पत्तियां होती हैं, मक्के की पत्तियां, वो रेड और पल-, पर्पल कलर को डेवलप करती हैं, वो किसकी डेफिशिएंसी में रेड और पर्पल हो जाती हैं। ऑप्शन है हमारे पास sulphur, phosphorus, calcium and iron. तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारे पास फास्फोरस। आगे देखते हैं, the plant cells are connected with the help of, जो हमारी प्लांट सेल्स होती हैं वो एक दूसरे से किसके द्वारा कनेक्ट होती हैं। ऑप्शन है हमारे पास cell wall, plasmoderma, plasma membrane या फिर प्लाज्मोडेस्माटा। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा प्लाज्मोडेस्मेटा। आगे देखते हैं, cropping intensity is India is about, option है हमारे पास 135%, 100%, 155% या फिर 185%। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा 135%। वैसे तो 136% होती है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन के हिसाब से हम 135% पर चले जाएंगे। और यदि हाईएस्ट क्रॉपिंग इंटेंसिटी की बात की जाए इंडिया में तो वो होती है 142%, जो कि हमारे पंजाब और हरियाणा में बहुत ज़्यादा उत्पादकता होती है और गैंगेटिक प्लेन्स में, इसलिए वहाँ की जो है अलग-अलग क्लाइमेटिक जोन्स के हिसाब से भी हम क्रॉपिंग, क्रॉपिंग इंटेंसिटी देखते हैं। लेकिन यदि ऑल ओवर इंडिया की बात की जाए तो वो हमारी 136% ही होती है। आगे देखते हैं, Which one of the following is a C four plant, इनमें से कौन सा सी फोर प्लांट है? ऑप्शन है हमारे पास पी, पपाया, पोटैटो या फिर मेज। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा मेज। आगे देखते हैं, Oleoresin is an important product of, oleoresin किसका एक प्रमुख उत्पाद है? ऑप्शन है हमारे पास potato, cotton, tomato and chilli. तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा चिली। चिली से जो है ओलियोरेजिन निकाला जाता है। आगे देखते हैं, the principle of experimental design was given by, experimental design के सिद्धांत किसने दिए थे? ऑप्शन है हमारे पास कॉक्स एंड कोचरन, विलकॉक्स या फिर R A Fisher and W G Cochran. तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा आर ए फिशर। आगे देखते हैं, T test applicable when the number of treatments are, option है हमारे पास टू, फोर, एट एंड ट्वेल्व। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा टू। जब हमारे पास दो ट्रीटमेंट हों तब हम उसमें टी टेस्ट को जो है लगा सकते हैं। आगे देखते हैं, मेंडल वर्कड ऑन, मेंडल ने किस पर कार्य किया था? स्वीट पी पर, गार्डन पीस पर, फील्ड पी पर या फिर बीन्स पर। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा उन्होंने गार्डन पी पर काम किया था। आगे देखते हैं, Absorption of solute ions is regulated by, जो हमारे आयंस होते हैं वो किसके द्वारा एब्जॉर्ब किए जाते हैं, किसके द्वारा रेगुलेट किए जाते हैं? ऑप्शन है हमारे पास nucleus wall, cell organelle, vacuoles या फिर प्लांट सेल मेम्ब्रेन। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा plant cell membrane. Plant cell membrane की यदि बात की जाए तो ये क्या होती है? Semi permeable. आगे देखते हैं, Criteria for the essentially of nutrient for plants was given by, जो हमारा क्राइटेरिया है न्यूट्रिएंट्स का कि पौधों के लिए इतने तत्व होने चाहिए और ये ये तत्व जो है हमारे मेजर हैं, माइनर हैं, मैक्रो हैं, तो ये किसने दिया था? तो ऑप्शन है हमारे पास आर्नन, विलकॉक्स, लीविग या फिर नन। तो ये हम सभी जानते हैं आर्नन ने उन्नीस सौ उनचालीस में जो है क्राइटेरिया दिया था हमारा न्यूट्रिएंट के लिए। आगे देखते हैं, End product of glycolysis is, glycolysis में तो एक हमने देख लिया कि एटीपी का शुद्ध उत्पाद कितना होता है, दो एटीपी हमें मिलते हैं। अब ग्लाइकोलिसिस का जो अंतिम उत्पाद होता है वो क्या होता है? ऑप्शन है हमारे पास एटीपी, पीईपी, पायरुवेट या फिर नन ऑफ these. तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा पायरुवेट। आगे देखते हैं, the C N ratio of humus is, जो हमारा ह्यूमस होता है उसका C N ratio carbon nitrogen ratio क्या होता है? ऑप्शन है हमारे पास बीस अनुपात एक, सौ अनुपात एक, दस अनुपात एक और चार सौ अनुपात एक। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा दस अनुपात एक। आगे देखते हैं, Plants which keep their stomata open during night for taking C O two are known as. यहाँ पर सी ओ फोर की जगह पर दोस्तों सी ओ टू होगा, गलती से यहाँ पर फोर लिखा गया है। Plants which their which keep their stomata open during, जो नाइट के दौरान जिन प्लांट्स में रात के दौरान स्टोमेटा ओपन होते हैं और जो सी ओ टू को लेते हैं उन प्लांट्स को हम क्या कहते हैं। ऑप्शन है हमारे पास C three, C four, cane plant या फिर none of these, all of these. तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा केम प्लांट। आगे देखते हैं, the C O two content of soil air is, जो हमारी मृदा है, मृदा में हमारा सी ओ टू का कंटेंट कितना है। तो ऑप्शन है हमारे पास zero point zero three percent, zero point two five percent, twenty one percent या फिर नन ऑफ these. तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ज़ीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट। और यदि वायुमंडल की बात की जाए तो उसमें कितना है परसेंट, zero point zero three percent. लगभग ये मान लीजिए आठ गुना जो है हमारी मृदा में सी ओ टू का कंटेंट ज़्यादा है। आगे देखते हैं, in India most method of irrigating crops is, जो हमारे भारत में सबसे ज़्यादा इरिगेटिंग क्रॉप्स में कौन सी मेथड का यूज किया जाता है। ऑप्शन है हमारे पास ड्रिप, स्प्रिंकलर, चेक बेसिन और बॉर्डर स्ट्रिप। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा चेक बेसिन मेथड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, atmosphere extend above mean sea level to a height of about. ये इतना क्वेश्चन घुमा फिरा के बोला गया है, इसका मतलब सिर्फ इतना ही है कि जो हमारा वायुमंडल है वो कितने किलोमीटर तक फैला हुआ है। ऑप्शन है हमारे पास 160 किलोमीटर, 1600 किलोमीटर, 1600 माइल्स या फिर 1600 मीटर्स। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों हमारा 1600 किलोमीटर। आगे देखते हैं, global warming is attributed to increase in concentration of green house gases like, जो हमारा ग्लोबल वार्मिंग है उसमें कौन कौन सी ग्रीन हाउस गैसेस जिम्मेदार हैं। ऑप्शन है हमारे पास C O two, carbon dioxide, C F C, chlorofluorocarbon और सी एच फोर मीथेन या फिर ऑल ऑफ these. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ these, ये सभी गैसें ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है। आगे देखते हैं दोस्तों, which part of the plant cell is known as power house. तो ये हम सभी जानते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया को हम power house of the cell बोलते हैं। आगे देखते हैं, which one of the following is a C three plant. पहले हमने सी फोर प्लांट पूछा था, अब यहाँ पर हमने सी थ्री प्लांट पूछ लिया है। Sorghum, maize, wheat and pearl millet. तो इसका आंसर हो जाएगा आपका वीट जो है सी थ्री प्लांट होता है। अब देखिए यहाँ पर आप ऑप्शन में देखेंगे तो सोरघम, मेज और पर्ल मिलेट, तो इससे आप याद रखिए कि जो सोरघम, मेज और पर्ल मिलेट हैं ये सी फोर प्लांट हैं और वीट जो है हमारा सी थ्री प्लांट है। तो इससे आपके चार क्वेश्चन और तैयार हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपको जो है पढ़ाई करना है। आगे देखते हैं, हमारा लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the plants which male and female flower on different plants are called. वह उन पौधों को हम क्या कहते हैं जिन पौधों पर मेल और फीमेल फ्लावर जो है एक साथ नहीं आते हैं, या तो मेल फ्लावर आएगा या फिर फीमेल फ्लावर आएगा। ऑप्शन है हमारे पास डायोसियस, डायकॉट, डाइकोगेमी या फिर डिक्लाइनी। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा डायोसियस। उन पौधों को हम कहते हैं एक लिंगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने इतना ही बताया आपको। 50 क्वेश्चन हम लेकर आए जनरल एग्रीकल्चर के, जो कि बहुत ही ईजी क्वेश्चंस थे और ऐसे ही क्वेश्चंस जो है आपके NSC में पूछे जाएंगे, क्योंकि हमने प्रीवियस ईयर के जो पेपर देखे हैं उनमें ऐसे ही क्वेश्चन ज़्यादातर पूछे गए हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में हमें ज़रूर बताइए और, और भी टॉपिक्स पर हम वीडियो लाएंगे, जल्दी जल्द लेकर आएंगे। हम सोच रहे हैं कि आपको एक दिन में दो वीडियो प्रोवाइड कराई जाएं, जिससे आपकी तैयारी और अच्छी हो सके। दोस्तों यदि इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई भी डाउट है, आप हमारे WhatsApp number nine nine eight one zero six five five four seven या फिर nine seven five three nine six two one zero two पर हमें the agriculture Guruji लिखकर अपना डाउट शेयर कीजिए हमसे। हम आपका जो भी प्रॉब्लम होगी उसका सॉल्यूशन ढूंढने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।